Neha Batham एक लोकप्रिय भारतीय एंकर और पेशे से एक प्रसिद्ध न्यूज रिपोर्टर हैं। यह अपने काम को लेकर काफ़ी भावुक रहती हैं और अपने सोशल मीडिया चैनल पर भी नियमित रूप से अपडेट रहती हैं। इन्होंने अपनी पत्रकारिता करियर की शुरुआत जी न्यूज़ चैनल से की थी, लेकिन पिछले छः साल से यह आज तक न्यूज़ चैनल के साथ काम कर रही हैं और यह चैनल भारत का नंबर वन चैनल है। यदि बात करते हैं इनके जन्म की, तो इनका जन्म 4 नवंबर 1980 को लखनऊ में हुआ था और यह वर्तमान में अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई, महाराष्ट्र में रहती हैं। इनका उपनाम नेहू है और इनके परिवार के लोग इन्हें प्यार से नेहू कह के बुलाते हैं। इनके पिता का नाम प्रमोद बाथम है, जो एक सरकारी सर्वेंट है और इनकी माँ एक गृहिणी है। इनका एक बड़ा भाई है जिसका नाम शिवम बाथम है और यह फाइनेंस सेक्टर में काम करते हैं। अब बात कर लेते हैं इनके एजुकेशन की, तो इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा L A Martian school Lucknow से पूरी की, जो लड़कियों का ही स्कूल था। और अपनी स्कूली शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने Shri Ram college of commerce New Delhi और एमटी विश्वविद्यालय नोएडा से ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की। इसके बाद पत्रकारिता में करियर बनाने के लिए इन्होंने मास कम्युनिकेशन की पढ़ाई पूरी की। यदि बात करते हैं इनके लव लाइफ के बारे में, तो यह वर्तमान में अविवाहित हैं और सोशल मीडिया के अफवाहों के अनुसार यह किसी के साथ रिश्ते में है, लेकिन इसकी जानकारी किसी को नहीं है। अब बात कर लेते हैं इनके पत्रकारिता करियर के बारे में, तो इन्होंने अपनी करियर की शुरुआत एक पत्रकार के रूप में जी न्यूज़ के साथ की थी और जी न्यूज़ के व्यावसायिक पैनल में यह एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति थी। अब बात कर लेते हैं इनके सैलरी के बारे में, तो यह न्यूज़ एंकर के तौर पर अस्सी हज़ार से लेकर के एक लाख तक की सैलरी प्राप्त करती हैं। अब बात कर लेते हैं इनके सोशल मीडिया के फॉलोअर के बारे में, तो यह सोशल मीडिया पर काफ़ी पॉपुलर हैं और इन्हें बहुत लोग फॉलो भी करते हैं। यदि बात करते हैं इनके Instagram फॉलोअर की, तो इनके Instagram पर लगभग सत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग इन्हें फॉलो करते हैं और ट्विटर पर इन्हें लगभग नब्बे हज़ार से लोग ज़्यादा फॉलोअर फॉलो करते हैं और यह पूरे भारत में सबसे बेस्ट महिला न्यूज़ एंकर के तौर पर कार्य कर रही हैं। तो दोस्तों, यदि हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की video प्राप्त करने के लिए।